व्रत में सबसे ज़्यादा पसंद किया जाने वाला रेसिपी है, तो ज़रूर ट्राई करिएगा। सबसे पहले हमने ये साबूदाना भिगोया हुआ लिया है, तो इसे आप चेक कर सकते हैं, अच्छे से सॉफ्ट और गल गए हैं, बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। तो इस एक छोटी कटोरी से हमने रात भर भिगा कर रख दिया था, तो ये फूल के बड़े हो गए हैं और इसके दाने जो है एकदम खिले खिले हो गए हैं। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप चार से पाँच घंटे भिगा के रख दें तो साबूदाना फूल के बड़े और ये खिले खिले हो जाएंगे और साथ साथ में सॉफ्ट भी हो जाएगा। अब दो उबले आलू लेना है, तो आलू को हमने छील लिया है। एक बर्तन लेना है। सबसे पहले ऐड करेंगे साबूदाना भिगोया हुआ। अब इसमें ऐड करेंगे आलू जो हमने उबाल के रखा हुआ है। तो एक कद्दूकस ले लें और इसे घिस लें अच्छे से। तो चाहे आप हाथ की मदद से इसे मीज भी सकते हैं अच्छे से। तो कद्दूकस से घिस लें तो ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि कहीं पे इसमें कहीं टुकड़ा नहीं रह जाता है। तो इसी तरह से दोनों आलू घिस के तैयार कर लेना है। एक चम्मच इसमें हम धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर डाल दिए हैं, सेंधा नमक डाल दिए हैं, स्वाद अनुसार डालें। हरी मिर्च दो बारीक कटा हुआ डाल देंगे। एक छोटा टुकड़ा अदरक इसे हम घिस लिए हैं, तो चाहे इसे बारीक चॉप कर लें। अब इसमें धनिया पत्ती डाल देंगे खूब सारा, और ये आधा नींबू है इसे हम निचोड़ देंगे, इससे स्वाद बहुत अच्छा आएगा। इसे हम निचोड़ के तैयार कर लेते हैं, पूरा रस निकाल लेंगे नींबू का अच्छे से। अब इसमें ऐड करना हमें भुना हुआ मूंगफली, तो इसे जो है कूट लिए थे हम, और इस चाहे तो आप इसे बेलन की मदद से इसे तोड़ लें या मिक्सर जार में इसे दरदरा पीस के तैयार कर लें। बस अब इसे हम हाथों की मदद से इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है, मीज लेना है बहुत अच्छे से। तो सारे मसाले बहुत अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। अब हाथ में दोनों हथेलियों में अच्छे से घी लगाएंगे थोड़ा सा, तो इस तरह से लगा एक छोटी छोटी सी गोली बना के हम तैयार करेंगे। राउंड शेप दे देंगे, एक टिक्की का आकार दे देंगे। तो बहुत ही सिंपल तरीके से और इजी है बनाना, फटाफट ये बनके तैयार हो जाता है। तो इसी तरह से दूसरा भी एक लोई लेंगे, छोटी सी गोली बना लेंगे, राउंड शेप दे देंगे, टिक्की बना के तैयार कर लेंगे। तो इसी तरह से हमें सारी टिक्की बना के तैयार कर लेना है। तो सारी टिक्की हमने बना के तैयार कर लिया है। तो इसे आप चाहे स्टोर करके फ्रीज में, टिफ़िन में बंद करके रखते हैं, दो से तीन दिन तक तो ख़राब नहीं होता है। जब आपकी इच्छा हो तो ये खा सकते हैं तल के।
तो आप देख सकते हैं इसी तरह से हम स्टोर करके रख देते हैं तो ख़राब नहीं होता है। तो चलिए गैस की तरफ चलते हैं। गैस के फ्लेम को हमने ऑन कर दिया है। दो चम्मच बड़ी चम्मच से दो चम्मच घी डाल देंगे और इसे बहुत अच्छे से मेल्ट होने दें, पिघलने दें और अच्छे से ये गर्म हो जाए। अब इसमें हम डालेंगे ये टिक्की जो बना के रखे हैं। अच्छे से गर्म हो चुका है घी। अब सारे टिक्की हम डाल देंगे इसमें। गैस के फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है, हाई बिल्कुल ना करें, नहीं तो घी बहुत जल्दी जल जाएगा। तो इसे हिलाते ज़रूर रहें टिक्की को, एक जगह ना रहने दें, नहीं तो कलर बहुत जल्दी आ जाएगा। तो एक तरफ थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाए थोड़ी देर बाद तो इसे उलट पलट लें अच्छे से। दूसरी तरफ जब अच्छे से हो जाए तो इसे उलट पलट के अच्छे से इसी तरह से तल लेना, अच्छे से फ्राई कर लेना है इसी तरह से। तो आप देख सकते हैं तो ये जैसे जैसे फ्राई होता जाएगा ये सब जो है टिक्की, इस साबूदाना जो है वो फूल के बड़े होते जाएंगे। तो आप देख सकते हैं टिक्की आकार जो है ये थोड़ा सा बड़ा हो चुका है, क्योंकि घी में जाने के बाद साबूदाना जो है थोड़े से बड़े हो जाते हैं, फूल के बड़े हो जाते हैं। तो इसी तरह से हमें बहुत अच्छे से गोल्डन ब्राउन यानी अच्छे से क्रिस्पी कर लेना है, एकदम सुनहरा कलर हो जाए इसका, उसके बाद जो है इसे निकाल लेना है। तो इसी तरह से सारी टिक्की हम फ्राई करके अच्छे से निकाल लेंगे। कम घी में ये टिक्की बनके तैयार हो गया, तो इसे आप बड़ा भी कह सकते हैं। तो अब इसे आप चाहे मूंगफली चटनी के साथ, नारियल की चटनी के साथ या अंगूर की खट्टी मीठी चटनी के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। आज की रेसिपी आप लोग को कैसे लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद आए तो लाइक कर देना, साथ साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा। धन्यवाद।